नमस्कार, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं news1today. आइए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। Nayab Saini सरकार ने पहली कैबिनेट मीटिंग में लिया आरक्षण का बड़ा फैसला, SC का था आदेश। हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी ने कहा कि अनुसूचित जातियों की जो जातियां वंचित रह गई हैं उनके लिए कोटा बनाकर उन्हें आरक्षण दिया जा सकेगा। हरियाणा सरकार अब राज्य में अनुसूचित जातियों में शामिल अन्य जातियों को भी कोटे में कोटा दे सकेगी। हरियाणा की भाजपा सरकार ने शपथ लेने के अगले ही दिन आरक्षण पर फैसला कर लिया है। हरियाणा की भाजपा सरकार ने शपथ लेने के अगले ही दिन आरक्षण का बड़ा फैसला लिया है। सीएम नायब सिंह सैनी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट मीटिंग में तय किया गया कि अनुसूचित जाति की आरक्षण में उपवर्गीकरण किया जाएगा। पहली कैबिनेट मीटिंग में ही यह फैसला लिया गया है और हम इसे आज से ही लागू करते हैं। उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस संबंध में राज्यों को अधिकार दिया था। उन्होंने कहा है कि अब अनुसूचित जाति की जो जातियां वंचित रह गई हैं उनके लिए कोटा बनाकर उन्हें आरक्षण दिया जा सकेगा। हरियाणा सरकार अब राज्य में अनुसूचित जातियों में शामिल अन्य जाति को भी कोटे में कोटा दे सकेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस बैठक में सुप्रीम कोर्ट ने उस फैसले का हमारी कैबिनेट में सम्मान किया है जो SC के वर्गीकरण का मामला था। हालांकि कैबिनेट ने उसे आज से ही लागू करने का फैसला लिया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने पिछले दिनों फैसला लिया था कि राज्य सरकारों को अधिकार है कि वे SC और एसटी आरक्षण में उपवर्गीकरण कर सके। ऐसा उन जातियों के लिए किया जा सकता है जो ज्यादा पिछड़ी रह गई हैं। उनके लिए कोटे के अंदर ही अलग से कोटा तय करने से उनका विकास हो सकेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले का दलितों के एक वर्ग ने विरोध किया था और अगस्त महीने से एक दिन का बंद भी रखा था। इस मीटिंग में एक और फैसला नायब सरकार ने लिया है। राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में गंभीर किडनी रोगियों के लिए निःशुल्क डायलिसिस की सुविधा होगी। जल्द ही सभी मेडिकल कॉलेज में भी मुफ्त डायलिसिस सुविधा दी जाएगी। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा है कि हरियाणा में भाजपा की तीसरी सरकार है। सरकार को प्रदेश के गरीब लोगों ने चुना है, इसलिए राज्य के लोगों के लिए सरकार अस्पताल में गंभीर किडनी रोगियों को फ्री इलाज की सुविधा दी गई है। फसल का एक एक दाना एमएसपी पर खरीदा जाएगा। सीएम सैनी ने कहा है कि हरियाणा के किसानों को मैं फिर से स्पष्ट करना चाहता हूं कि उनकी फसल का एक एक दाना एमएसपी पर खरीदा जाएगा। उनके खाते में धान खरीद का तीन हजार छप्पन करोड़ रुपए पहुंचाना है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मैं ऐसे लोगों को चेतावनी देता हूं कि जो आपराधिक गतिविधि में शामिल रहते हैं, वे या तो प्रदेश छोड़ देंगे, नहीं तो हम सुधार कर देंगे। हमारी सरकार का दावा है कि हम व्यक्ति की सुरक्षा करेंगे। नौकरी देना कांग्रेस के लिए बिजनेस था। सीएम ने सरकारी भर्ती को लेकर कांग्रेस को घेरा। सीएम ने कहा है कि नौकरी देना उनके लिए बिजनेस था और हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को वह लाला की दुकान समझते थे, लेकिन हरियाणा के लोगों ने बीजेपी पर पूरा विश्वास किया। यह पहली बार है कि हरियाणा में युवाओं को बिना पर्ची बिना खर्ची के नौकरी मिल रही है। मैंने कहा था कि मैं शपथ बाद में लूंगा, पहले पच्चीस हजार युवाओं को नौकरी पहले दूंगा। आज मैंने भी ज्वाइन किया है और उन युवाओं ने भी किया है।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए news1today.